आपको लगी गया होगा कि अच्छे दिन चल रहे हैं जीयो वाले फिरीशिम बेच करके भी कमा रहे हैं और बीएसेनल अपना खर्चा रोंग नमबर से निकाल रहा है अच्छा है वाँ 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 इस से ज्यादा अच्छे दिन के आएंगे मैं तो घर की देरी पे बैठा था तो एक सज्जन रोते पीटते आये रात को शायद स्वच्छ भारत अभ्यान के तहते एक चोर उनका घर साप कर गया था मा था पीटते जलाती वे बोले संपसरल जी क्या यही थे वो अच्छे दिन मैंने का कहने वालों ने यह थोड़ी कही थी कि अच्छे दिन सिरफ साउकारों के आएंगे सरकार का एक लक्षे सबका साथ सबका विकास भी तो है लेकिन हम भागे साली हैं कि 68 साल में पहली बार हमें एक भहुराष्टिय प्रधान मंत्री मिले आधी दुनिया का चक्कर काटके आगे अभी तक तो कोई इन्वेस्टर आया नहीं है इससे अचा तो ढ़ाई साल में देश के व्यापारियों पर भरिश्वा करता तो देश की तकदीर बदल जाते आधी दुनिया का चक्कर काट के आगे अभी कोई इन्वेस्टर आया निये बड़ा और वो भारे सरद जोशी जी ने बड़ी अच्छी बात कही हमें वह व्यक्ति उधार दे जिसका पुनर जनम में विश्वास हो मैंने तो खुद एक मोबाइल फॉन फाइनेंस करा रखा है ताकि फाइनेंस करने वाली कंपणियों के फॉन आ सके फॉन करने वाली अक्सल लड़की होती है वह बोलती है सर हमारी कंपणी से लोन लेलो कम इंट्रेस्ट आ रहा है मैं तो कहता हूं बाई तु तो बोलती रहे इंट्रेस्ट आ रहा है जैसा होना चाहिए वैसा नय होकर के जो नहीं होना चाहिए वै होता है तो व्यंगे पैदा होता है अभी बताया जैसे अजार और पान्सों के नोट चलन से भार हुए है गेर कानोनी घोशित नहीं हुए है ऐसे समझे जैसे दो बुजुरुग नोटों को मारक दर्सक मंडल में डाल दिया है अच्छी बात है चोरी रुकनी चाहिए लेकिन मेरा मानना डाका भी रुकना चाहिए क्या बात है एक लाइन में शिरी शिरी रवी संकर यमना के उद्दार में लगे थे और विजे मालया गंगान आ गया बाई ने 17 बैंकों की आलत उन नातिवी गोपियों जैसी कर दी जिनके कपड़े उठा के करशन जी पेड़ पे चड़ गे थे राजनितिक दलों को मिलने वाला जो चंदा है वो आई टी आई के दाएरे में लाओ तब पता लगेगा कि सीना कितने इंच का है विशंकतियों शिव्यंग निकलता है स्वच्छ भारत के स्वच्छ भारत अभियान के ब्राइन डेमेश्टर ऐसे ऐसे लोग भी हैं जिनकी खुद की बेड़ सीट नो कर जाड़ते हैं और वो लोगों देखा आपने स्वच्छ भारत अभियान का गांधी जी का चस्मा जिसके एक सीशे पर स्वच्छ लिखा है दूसरे पर भारत यानि जिदर स्वच्छ दिखता है उधर दो भारत नहीं है जिन्दावार भारत जिदर भारत दिखता है वो स्वच्छ नहीं है हद तो तब हो गई जब डीडी किसान चैनल लोंच किया सरकार ने और उसके ब्रैंड डेमेश्टर बनाए गए अमिताब बच्चन तो किसी ने सवाल कर लिया कि अमिताब बच्चन का खेती किसानी से क्या लेना देना मैंने का भाईया सरकार का मानना है कि फसल में दाने बले इनने लगें पोदे तो लंबे हों वो पिछले साल जापान के प्रधान मंत्री सिंजो आबे आये थे हिंदुस्तान तो मोदी जी ने सिंजो आबे के साथ बुलेट ट्रेन पर समझोता किया और अगले दिन सिंजो आबे को बनारस ले जाकर के तीन घंटे तक गंगा आरती दिखाई तीन घंटे तक गंगा आरती देखने के बाद सिंजो आबे ने कहा मोदी जी जब आप लोगों के पास इतनी फुरसत है तो काये को बुले ट्रेन चला रहे हैं